तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Plagiarism क्या होता है और जब भी आप अपना Book राइट कर रहे हैं तो या आप कोई भी नोट तैयार कर रहे हैं तो वहाँ पे Plagiarism देखना क्यों ज़रूरी है, Plagiarism क्या होता है और ये कॉपीराइट से कैसे अलग होता है, कॉपीराइट और Plagiarism में क्या डिफरेंस होता है, वो हम जानेंगे इस वीडियो में। ये वीडियो हमारे एक वीडियो कोर्स से लिया गया है, तो अगर आप इस वीडियो कोर्स को करना चाहते हैं या इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे टीम के साथ स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Plagiarism क्या होता है। Plagiarism का मतलब होता है सिंपल टर्म में आपने किसी का कॉपी किया है, किसी का काम का कॉपी किया है। तो एग्जाम में स्टूडेंट्स एक दूसरे को कॉपी करते रहते हैं, पर यहाँ पे अगर आप अपना Book पब्लिश करना चाहते हैं, अपना नोट पब्लिश करना चाहते हैं, तो यहाँ पे अगर आप किसी दूसरे का काम कॉपी करके डाल देते हैं और उसको पब्लिश कर देते हैं तो उसको कहते हैं Plagiarism. और ये आपको नहीं करना है। पर एक चीज़ आपको, आप बोलेंगे कि हाँ यहाँ पे अगर साइंस का टर्म है, लॉ का टर्म है, तो टर्म्स तो मैं चेंज नहीं कर सकता हूँ, तो उसकी, उसमें क्या मुझे Plagiarism होगा? नहीं, वो Plagiarism नहीं होता है। पर अगर आप हूबहू किसी का काम कॉपी पेस्ट कर रहे हैं तो वो Plagiarism होता है। और कॉपीराइट का मतलब क्या होता है? अभी आप कहेंगे कि कॉपीराइट और Plagiarism दोनों तो सेम है, सुनने में तो सेम लगता है, मीनिंग भी तो सेम है। नहीं, कॉपीराइट का मीनिंग भी अलग होता है और Plagiarism का मीनिंग भी अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल, किसी ने 100 वर्ड का आपका पैराग्राफ लिखा है और आपने भी 100 वर्ड का पैराग्राफ लिखा है। अगर आप वर्ड बाय वर्ड यानी वर्ड बाय वर्ड अगर कॉपी करते हैं तो वो हो जाता है Plagiarism, यानी वर्ड बाय वर्ड अगर आप कॉपी करते हैं तो वो हो जाता है Plagiarism. और उसी जगह पे अगर आप उसका मीनिंग, यानी कोई अगर गाना लिख रहा है, कोई अगर मूवी लिख रहा है, कोई अगर कहानी लिख रहा है, उसका अगर फ्लो या यानी उसका अगर स्टोरी या उसका अगर फ्लो अगर आप कॉपी करते हैं, जैसे नदी किनारे कोई बैठा हुआ था, उसको शेर ने आके खा लिया और शेर को फिर इंसान ने खा लिया। उसी तरीके से अगर आप लिखते हैं कि समुंदर किनारे कोई बैठा हुआ था, उसको शेर ने या गीदड़ ने खा लिया और गीदड़ को इंसान ने खा लिया, तो यहाँ पे अगर आपका सेम हो जाता है स्टोरी तो फिर वो हो जाता है कॉपीराइट वायोलेशन। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि अगर वर्ड बाय वर्ड अगर आप कॉपी करते हैं तो उसको कहते हैं Plagiarism, और यानी अगर आप पूरा मूवी का प्लॉट अगर कॉपी कर लेते हैं तो उसको कहते हैं कॉपीराइट। जैसे आपने सुना होगा गाने का धुन कॉपी कर लिया है तो वो क्या हो जाता है, कॉपीराइट या Plagiarism? जी हाँ, आपने सही कहा, वो हो जाता है कॉपीराइट। तो यहाँ पे चलिए हम बात करते हैं, तो आपने अपना काम कर लिया, आपने सब कुछ लिख लिया, तो यहाँ पे आप Plagiarism जो है वो कैसे चेक करेंगे? क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं चलेगा कि Plagiarism कैसे चेक करना है। फॉर एग्जांपल, अगर आपके बॉडी में शुगर है, आपको डायबिटीज हो गया, तो अभी अगर आप चेक नहीं करेंगे आपको कैसे पता चलता है? आप तो हवा हवा नहीं पता चलेगा, आपको एक मशीन के माध्यम से शुगर टेस्ट करवाना पड़ता है। तो यहाँ पे Plagiarism चेक आप कैसे करेंगे, ये चलिए जान लेते हैं।